हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो से कंटिन्यू करते हैं एग्जांपल 4। देखो इस क्वेश्चन में दिया हुआ है without using trigonometry table prove that tan 48 degree, tan 23 degree, tan 42, tan 67 equal to 1। ये हमें प्रूव करना है। देखो इसमें क्या करो, tan 48, tan 42, tan 23 और tan 67, इसको रीअरेंज कर लो। देखो 48 और 42 मिलके 92, मिलके 90 हो जाएगा, और 23 और 67 मिलके 90 हो रहा है, तो इसको रीअरेंज करके एक पेयर बना लो, ठीक है, इस तरीके से। अब देखो हमें पता है tan जो tan theta है वो कॉट थीटा में कन्वर्ट हो जाएगा, और tan theta into cot theta क्या होता है, 1। तो दोनों में से किसी एक को चेंज कर लो। अगर किसी एक को चेंज करेंगे हम तो देखो क्या हो जाएगा, tan 48 इसको एज इट इज रहने दो, tan 42 है इसको क्या कर लो, 42 के बदले कर लो 90 माइनस 48 लिख सकते हैं हम लोग, 42 के बदले 90 माइनस 48। सिमिलरली यहाँ पे दोनों में से किसी एक को चेंज कर लो, tan 23 into tan 67 के बदले लिख लो 90 माइनस 23, ठीक है। तो अब देखो ये हो गया tan 48 और tan 90 माइनस थीटा, ये हो जाएगा cot theta, tan 90 minus theta ये हो गया कॉट थीटा, तो ये बन जाएगा कॉट 48 इंटू tan 23 और tan 90 minus theta again cot theta, तो ये बन गया कॉट 23। और रेसिप्रोकल रिलेशन की वजह से इसका वैल्यू हो जाएगा 1, tan theta into cot theta होता है 1, और यहाँ भी tan theta into cot theta इसका वैल्यू भी हो गया 1, तो 1 into one is equal to 1, और हमें यही प्रूव करके दिखाना था, ठीक है, इक्वल टू RHS। तो अगला क्वेश्चन देखो बिल्कुल सेम है। देखो अगले क्वेश्चन में दिया हुआ है tan 7, तो 7 का कॉम्प्लीमेंट क्या हो गया 83, तो इसको हम लोग पेयर बना लेंगे tan 7 डिग्री tan 7 के साथ में लिख लो tan 83, ठीक है। सिमिलरली tan 23 और tan 67 का पेयर बन गया, और tan 60 डिग्री का वैल्यू हमें डायरेक्ट पता है, पिछले चैप्टर में हमने पढ़ लिया था, tan 60 डिग्री का डायरेक्ट वैल्यू पता है, तो इसको लिख दो tan 60 डिग्री, ठीक है। तो इसमें से किसी एक को चेंज करो, इसमें से भी किसी एक को चेंज करो और tan 60 का वैल्यू रूट थ्री पुट कर देंगे, तो tan 7 डिग्री और tan 83 के बदले tan 90 माइनस सेवन लिख लो, 83 को रिप्लेस करके 90 माइनस सेवन, ये इसको देने का कोई ज़रूरत नहीं है, हटा दो इस ब्रैकेट का सारा, यहाँ पे सारा रेशियो क्या है प्रोडक्ट के फॉर्म में, ठीक है, into tan 23 as it is no change, और tan 67 में क्या करो 67 को चेंज कर लो, इसके बदले लिख लो 90 माइनस ट्वेंटी थ्री और tan 60, ठीक है। फिर ये हो गया tan 7, tan 90 minus theta cot theta, ये बन गया कॉट 7, फिर ये tan 23 और tan 90 माइनस थीटा ये हो गया कॉट थीटा मतलब कॉट 23 और tan 60, तो tan theta into cot theta one into tan theta into cot theta one into tan sixty, tan sixty का वैल्यू होता है रूट थ्री, तो इस पूरे का वैल्यू आ गया रूट थ्री। हमें प्रूव करके भी लाना था root three is equal to R H S, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो ये वाला क्वेश्चन जैसे पहला दोनों टेन के टर्म्स में दिया हुआ था, ये पूरा कॉट के टर्म्स में दिया हुआ है, तो वही same tan theta into cot theta इसमें भी वन हो जाएगा, किसी एक को चेंज करेंगे किसी को नहीं करेंगे। तो कॉट 12 डिग्री और 12 का कॉम्प्लीमेंट ये दिख रहा है 78, इसको लिख लो साथ में कॉट 78। फिर कॉट 38 और 38 का कॉम्प्लीमेंट क्या हो गया 52, कॉट 52 और कॉट 60 को कर दो साइड, कॉट 60 का वैल्यू हमें पता है, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे किसी एक को चेंज कर लेंगे, कॉट 12 और कॉट 78 है तो कॉट 78 के बदले लिख लो 90 माइनस ट्वेल्व इंटू कॉट 38 और 52 के बदले लिख लो cot 90 minus thirty eight into cot 60। तो cot 12 into cot 90 minus theta क्या हो गया, cot 90 minus theta tan theta, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा टेन थीटा मतलब टेन ट्वेल्व डिग्री, और फिर है कॉट 38 और अगेन कॉट 90 माइनस थीटा, ये हो गया टेन थीटा, तो ये हो गया tan thirty eight into cot 60। तो यहाँ पे ये बन गया tan theta into cot theta one, यहाँ भी cot theta into tan theta ये हो गया वन, और कॉट 60 का वैल्यू होता है वन बाई रूट थ्री, ठीक है ना। तो इस पूरे का वैल्यू आ गया one by root three is equal to R H S, ठीक है। तो देखो काफ़ी ईजी है ये वाला चैप्टर भी, जो हमारा मेन चैप्टर है ना वो इसके बाद वाला चैप्टर। अब देखो इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, example five, prove that tan one degree, tan two degree, tan three degree dot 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 tan eighty nine degree equal to one. ये हमें प्रूव करके दिखाना है। बीच में यहाँ पे डॉट डॉट का मतलब क्या, थ्री से लेके एटी नाइन तक सारे डिग्रीज जितने भी बीच में आएंगे ना वो सारा लिखा हुआ है, इतना सारा लिखना पॉसिबल नहीं है इसलिए डॉट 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 कर दिया गया है। मतलब tan one, tan two, tan three, tan four, tan five, tan six, tan seven, tan eight, tan nine, eleven, twelve, मतलब पूरा एटी नाइन तक बीच में सारे Trigonometric Ratios प्रेजेंट है, ठीक है। और प्रूव करके दिखाना है हमें वन। तो इस टाइप का क्वेश्चन अभी जस्ट हमने पढ़ा है। देखो क्या करेंगे हम लोग, पेयरिंग कर लेंगे। यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने लिखे हुए हैं, मतलब टोटल Trigonometry Ratios टोटल 89 लिखे हुए हैं। अगर जीरो से स्टार्ट होता और 89 तक जाता तब 90 रेशियोज हो जाते। यहाँ पे 1 से स्टार्ट होके 89 तक गया है, टोटल 89 है। तो 89 में यानी 89 नंबर लिखा हुआ है, एक तरीके से समझो 1 2 3 4 5 6 करते करते 89 नंबर लिखा हुआ है। तो अगर हम पेयरिंग करेंगे तो कितना पेयर बन जाएगा इसमें, देखो टेन वन के साथ टेन एटी नाइन का पेयर बन जाएगा, ठीक है। फिर टेन टू के साथ इसके जस्ट पहले वाला क्या होगा, टेन एटी एट, यहाँ पे दिख नहीं रहा है मतलब लिखा हुआ है, तो टेन एटी एट के साथ पेयर बन गया। सिमिलरली जो टेन थ्री है, ठीक है, वो टेन एटी सेवन के साथ पेयर बन जाएगा। आगे से एक एक आगे बढ़ते जा रहा है, वन टू थ्री, और पीछे से एक एक घटते जा रहा है, एटी नाइन फिर एटी एट फिर एटी सेवन, एटी नाइन फिर एटी एट फिर एटी सेवन, फिर अगला eighty six, eighty five, eighty four, eighty three, इस तरीके से चलेगा। तो हम भी डॉट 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 पूरा उतना लिखेंगे नहीं, डॉट डॉट कर दूँ, बीच का एक दो टर्म लिख के दिखा दो, ऐसे जैसे वन टू थ्री इंक्रीज करते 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 पहुंचेंगे तो यार मान लो बीच में इंक्रीज करते करते आएगा टेन फोर्टी, कहीं ना कहीं तो टेन फोर्टी भी आएगा, और उधर से डिक्रीज होते होते क्या आ जाएगा eighty nine, eighty eight, eighty seven, eighty six, ऐसे डिक्रीज होते होते कहाँ पहुँचेंगे, टेन फिफ्टी तक पहुँच जाएंगे। मतलब इधर से स्टार्टिंग से चालीसवां टर्म, तो पीछे से चालीसवां टर्म क्या हो जाएगा, ten fifty dot dot dot, फिर करते करते टेन फोर्टी फोर तक पहुंचेंगे, जैसे ten one, ten two, ten three, ten forty, ten forty four, तो टेन फोर्टी फोर का पेयर किसके साथ बनेगा, टेन फोर्टी सिक्स का। उधर से डिक्रीज करते करते आएगा ना, eighty nine, eighty eight, eighty seven, decrease होते होते फिफ्टी, फिर forty nine, forty eight, forty seven, forty six, ठीक है, ये आ गया डिक्रीज होते होते डॉट। उसके बाद मात्र जो टेन फोर्टी फाइव बच गया पूरे लिस्ट में, बीच में टेन फोर्टी फाइव भी तो होगा, टेन फोर्टी फाइव का किसी के साथ पेयरिंग नहीं बना, ठीक है। टेन फोर्टी फोर जैसे ऐसे समझो, one two three four five dot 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 forty four dot forty five forty six forty seven dot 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 eighty five eighty six eighty seven eighty eight eighty nine, ठीक है। तो जो पेयर हम बनाना स्टार्ट किए, वन का पेयर बन गया एटी नाइन के साथ, टू का पेयर बन गया एटी एट के साथ, सिमिलरली थ्री का पेयर बन गया एटी सेवन के साथ, जो फोर है उसका पेयर बन जाएगा एटी सिक्स के साथ, फाइव का पेयर बन गया एटी फाइव के साथ, ठीक है। तो उसी तरीके से फोर्टी फोर का पेयर बन गया फोर्टी सिक्स के साथ, ठीक है। बीच में जो फोर्टी फाइव जो बच गया टेन फोर्टी फाइव, उसका कोई पेयर नहीं बना, ठीक है, तो वो इंडिपेंडेंट रह जाएगा टेन फोर्टी फाइव। तो अब देखो <clears throat> जो दो दो पेयर बन रहा है, टेन वन दोनों में से किसी एक को चेंज कर लो तो tan theta into cot theta में कन्वर्ट हो जाएगा, और tan theta into cot theta क्या होता है, वन होता है। तो हर एक पेयर में से किसी एक को चेंज कर लेंगे, तो टेन वन डिग्री और डॉट टेन एटी नाइन है तो ये कन्वर्ट होके कॉट वन में कन्वर्ट हो जाएगा। लिख के दिखाओ, टेन एटी नाइन के बदले लिखो नाइन्टी माइनस वन, ठीक है। फिर टेन टू और टेन एटी एट के बदले लिखो नाइन्टी माइनस टू, फिर टेन थ्री और टेन एटी एट के बदले लिखो नाइन्टी माइनस थ्री, फिर डॉट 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 लगा दो यार बीच में। ये भी दिखाने का ज़रूरत नहीं है, ये भी सिर्फ समझाने के लिए मैंने आपको दिखाया, ये भी समझा दिखाने का ज़रूरत नहीं, डायरेक्ट हम लोग इसके बाद ये वाला टर्म लिख लेंगे, ठीक है। टेन और ये हो गया एल एच एस लिख देना ऊपर में, यहाँ पे एल एच एस से स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग, डॉट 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 सीधे ये वाला पेयर दिखा दो, टेन फोर्टी फोर और टेन फोर्टी सिक्स के बदले नाइन्टी माइनस फोर्टी फोर, ठीक है। बीच में सारे ब्रैकेट्स, बहुत सारे ब्रैकेट्स हैं, और डॉट टेन फोर्टी फाइव। इसके बाद देखो क्या हो गया, टेन वन और जो टेन नाइन्टी माइनस थीटा ये कन्वर्ट हो गया कॉट थीटा में, तो ये हो गया cot one. Similarly tan two degree और ये कन्वर्ट हो गया कॉट टू डिग्री में, फिर टेन थ्री डिग्री और ये कन्वर्ट हो गया कॉट थ्री डिग्री में, डॉट डॉट डॉट, ये जो है टेन फोर्टी फोर और ये कन्वर्ट हो गया कॉट फोर्टी फोर में, और बच गया टेन फोर्टी फाइव बच गया लास्ट में इंटू टेन फोर्टी फाइव, ठीक है। तो इस ब्रैकेट का value tan theta into cot theta ये भी हो गया one, into tan theta into cot theta ये भी वन। इस तरीके से ऑल जितने भी ब्रैकेट्स है सबका वैल्यू क्या हो जाएगा one into one dot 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 into one. इस ब्रैकेट का भी वैल्यू क्या हो गया वन, और टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू भी क्या हो गया वन। तो सारा one into one into one ये क्या बन जाएगा वन। तो यही हमें प्रूव करके दिखाना था वन। तो अब देखो यहाँ पे तो ये एक क्वेश्चन के फॉर्म में आ गया, एग्जाम्पल फाइव एज ए क्वेश्चन दिया हुआ था ये। अब हम लोग जैसे आगे आगे बढ़ेंगे और अगले क्वेश्चन में किसी एक क्वेश्चन में ये पूरा एज इट इज हमें फिर से लिखा हुआ दिखेगा, ये पूरा का पूरा एज इट इज फिर से आ जाएगा। तो वहाँ पे हम लोग यार डायरेक्ट उसके बदले वन लिख के आगे बढ़ जाएंगे, क्योंकि हम यहाँ पे एग्जाम्पल फाइव में इसको समझ चुके हैं कैसे हुआ, तो आप लोग इसको खुद से कर लेना, ठीक है ना। अब आगे की क्वेश्चन में अगर इस टाइप का फिर से हमें दिखेगा तो वहाँ पे हम लोग इसको एक्सप्लेन नहीं करेंगे। अब देखो एग्जाम्पल सिक्स, इसमें क्या दिया हुआ है, अब ये चाहो तो आप लोग स्किप कर सकते हो यार, यहाँ से बहुत ज़्यादा इसमें कंसेप्ट कुछ भी नहीं बचा है। देखो इस पूरे को सॉल्व करना है हमें, क्या दिया हुआ है एग्जाम्पल सिक्स में दिया हुआ है, बस इसको इवेल्युएट, इवेल्युएट का मतलब हो गया कि इसको सॉल्व करके इसका वैल्यू फाइंड करो।
तो देखो कॉस 58 और साइन 32, हमें पता है कॉस और साइन एक दूसरे में इंटरचेंजेबल है, ठीक है। तो किसी एक को चेंज कर लो यहाँ पे, या तो कॉस को चेंज कर लो या तो साइन को चेंज कर लो। तो चलो हम कॉस को चेंज कर लेते हैं। कॉस 58 के बदले लिख लेंगे 90 माइनस थर्टी टू और डिनोमिनेटर को चेंज मत करना, साइन 32 प्लस यहाँ भी किसी एक को चेंज कर लो, साइन 22 के बदले लिख लेते हैं 90 माइनस सिक्सटी एट और डिनोमिनेटर को छोड़ देते हैं as it is cos 68 minus. अब देखो यहाँ पे ध्यान दो, कॉस और कॉसेक लिखा हुआ है, तो कॉस को अगर हम लोग इंटरचेंज करेंगे तो कॉस कन्वर्ट हो जाएगा साइन में और साइन आएगा, साइन और कॉसेक का फिर क्या होता है, रेसिप्रोकल रिलेशन होता है। तो यहाँ भी आपको किसी एक को ही चेंज करना है, किसी एक को चेंज कर लो। तो कॉस 38 के बदले लिख लिए 90 माइनस फिफ्टी टू और इंटू कॉसेक 52, ठीक है, डिवाइडेड बाई, देखो ये फिर से पेयर बना लो, टेन एटीन का और टेन सेवेंटी टू का एक पेयर बन गया, टेन एटीन और टेन सेवेंटी टू का पेयर बन जाएगा। सिमिलरली टेन थर्टी फाइव और टेन फिफ्टी फाइव का पेयर बन गया, और जो टेन सिक्सटी है उसका डायरेक्ट वैल्यू हमें पता है, तो डायरेक्ट हम लोग उसका वैल्यू लिख देते हैं यहाँ पे रूट थ्री लिख लो साथ में, इंटू रूट थ्री, ठीक है। तो अब कॉस नाइन्टी माइनस थीटा ये हो गया sine theta, sine thirty two by sine thirty two plus sine ninety minus theta cos theta, ये बन गया cos sixty eight by cos sixty eight minus, देखो cos ninety minus theta sine theta ये हो गया sine fifty two into cosec fifty two divided by में टेन थीटा टेन एटीन है और इसको कन्वर्ट करेंगे तो टेन सेवेंटी टू से ही किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा कॉट में, कॉट एटीन बन जाएगा, वो आप बना के दिखा देना, आप लोग डायरेक्ट मत लिखना। फिर टेन थर्टी फाइव जो टेन फिफ्टी फाइव है वो कन्वर्ट हो जाएगा कॉट थर्टी फाइव में और इंटू रूट थ्री। तो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर सेम कट के आ गया वन, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर सेम ये भी हो गया one minus sine theta into cosec theta ये होता है वन, तो इसका वैल्यू आ गया वन, और ये tan theta into cot theta ये भी one into tan theta into cot theta ये भी वन और इंटू रूट थ्री। तो देखो क्या आ गया final value, one plus one two minus one by root three. तो इसको यार या तो यहाँ पे छोड़ सकते हैं या अगर इसको और सॉल्व करना हम लोग चाहें तो एलसीएम ले लेंगे तो ये हो जाएगा two root three minus one by root three, या तो यहीं पे छोड़ दो या अगर इसको रैशनलाइज करना है तो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, तो two root three minus one by root three into root three by root three. तो two root three into root three करेंगे तो ये तो बन जाएगा six, root three into root three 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 two जा six minus one into root three minus हो गया रूट थ्री और root three into root three ये बन गया थ्री, ठीक है। तो या तो यहाँ छोड़ दो या तो यहाँ पे छोड़ दो, ठीक है, देख लेना, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये एग्जाम्पल भी हो गया कंप्लीट।
देखो इस एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल 7 में क्या दिया, without using trigonometry table evaluate each of the following. देखो इसमें ये जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं इसमें कौन सा फॉर्मूला यूज होगा, sine square theta plus cos square theta, जो हमने पढ़ा था, ये फॉर्मूला लिख लेते हैं। देखो sine square theta plus cos square theta is equal to one. फिर और क्या पढ़ा था हमने, sec square theta minus tan square theta is equal to one. और क्या पढ़ा था, cosec square theta minus cot square theta is equal to one, ठीक है ना। तो अब देखो यहाँ पे पहला क्वेश्चन यह है sine square 65 plus sine square 25, दोनों साइन के टर्म्स में दिया हुआ है और हमें करना क्या है, without using trigonometry table evaluate. Evaluate मतलब इसका वैल्यू फाइंड करना है। तो अगर आपको फॉर्मूला याद होगा तो आपको देखते ही पहचान में आ जाएगा क्वेश्चन कि ये क्वेश्चन में ये फॉर्मूला फिट हो रहा है। एक पे है साइन स्क्वायर थीटा और किसी एक को चेंज कर लेंगे, या तो इसको चेंज कर लो या इसको चेंज कर लो। तो मान लो इसको एज इट इज छोड़ देते हैं, sine square 65 plus sine square 25 के बदले क्या लिख सकते हैं, देखो 90 माइनस 65, ठीक है। तो ये हो गया sine square 65 plus sine sine 90 minus theta, sine 90 minus theta क्या हो गया, कॉस थीटा, तो ये हो जाएगा कॉस 65 और स्क्वायर पहले से ही लगा हुआ था। तो देखो ये किसमें कन्वर्ट हो गया, sine square theta plus cos square theta. Sine square plus cos square क्या होता है, वन इज इक्वल टू वन, तो इसका वैल्यू आ गया 1, ठीक है। अब देखो इसके बाद अगला example, cos square 17 minus sine square 73, इसका भी वैल्यू हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे इस बार प्लस था तो साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर वाला जो फॉर्मूला है उसमें sine square plus cos square रहता है तब 1 होता है, लेकिन यहाँ साइन और कॉस के टर्म्स में दिया हुआ है लेकिन बीच में माइनस का साइन है। तो अब देखो कॉस को कन्वर्ट करेंगे तो ये साइन में कन्वर्ट हो जाएगा और साइन को कन्वर्ट करेंगे तो ये कॉस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो देखो कन्वर्ट करो, कॉस स्क्वायर 17 के बदले क्या लिख सकते हैं, 90 माइनस 17 के बदले 90 माइनस 73 माइनस साइन स्क्वायर 73 को कुछ मत करो, एज इट इज रहने दो। तो cos 90 माइनस थीटा साइन थीटा, ये हो गया साइन 73, स्क्वायर पहले से लगा हुआ है, माइनस साइन स्क्वायर 73, तो ये क्या हो गया, सेम सेम हो गया, बीच में माइनस है तो इस पूरे का वैल्यू क्या हो जाएगा, 0। अब देखो उसके बाद ये वाला third part, cosec square 67 minus tan square 23। तो अब देखो फॉर्मूला क्या है, cosec square theta minus cot square theta होता है 1, ठीक है। तो यहाँ पे तो कॉसेक स्क्वायर थीटा दिख रहा है और यहाँ पे टेन है, तो टेन को अगर हम लोग कन्वर्ट कर लेंगे तो टेन किस में कन्वर्ट हो जाता है, कॉट में। तो कॉसेक पहले से ही है और ये कन्वर्ट कर देंगे, ये कॉट में चला जाएगा, तो cosec square theta minus cot square theta, ये फॉर्मूला फिट हो रहा है। तो देखो दिमाग तभी काम करेगा जब आपको पहले से फॉर्मूला सारा याद होगा, ठीक है ना। तो देखते ही पहचान में आ जाएगा कि इस क्वेश्चन को हम लोग रीअरेंज करके इस फॉर्मूले में फिट कर सकते हैं।
तो cosec square 67 minus tan square 23 के बदले क्या करो, लिख लो 90 माइनस 67, तो ये हो गया cosec square 67 minus tan 90 minus theta, tan 90 minus theta हो गया कॉट थीटा, तो ये बन गया कॉट स्क्वायर 67। अब देखो ये फॉर्मूले में फिट हो गया cosec square theta minus cot square theta equal to one, तो इसके बदले वन लिख लो और ब्रैकेट में रीजन दे देना कि ये फॉर्मूला होता है cosec square theta minus cot square theta equal to one. ठीक है, रीजन में आपको ये कंपलसरी ये रीजन देना होगा, ठीक है, कि इसके बदले वन क्यों लिखे हो, वन लिखने का रीजन क्या है, ठीक है, तो बताना होगा कि ये फॉर्मूला होता है। अब देखो एक पार्ट बच गया, फोर्थ पार्ट, इसमें क्या है, sec square 36 minus cot square 54। तो ये हमारे पास यहाँ फॉर्मूला है sec square theta minus tan square theta होने पे भी वन हो जाता है। तो एक तो सेक स्क्वायर थीटा और यहाँ कॉट है, कॉट को चेंज कर लो, ये टेन में कन्वर्ट, कॉट कन्वर्ट हो जाएगा टेन में, तो फिर फॉर्मूला फिट हो जाएगा। तो sec square 36 minus cot square 54 के बदले लिख लो 90 माइनस 36, फिर sec square 36 minus cot square, sorry तो चेंज हो जाएगा ना, तो कॉट कॉट 90 माइनस थीटा ये क्या हो गया टेन थीटा, यानी टेन थर्टी सिक्स और स्क्वायर था तो स्क्वायर आ जाएगा। तो sec square theta minus tan square theta, ये देखो sec square theta minus tan square theta, इसके बदले भी वन लिख देंगे और रीजन दे देना कि sec square theta minus tan square theta is equal to one. ठीक है, यहां तक देखो इस क्वेश्चन में क्या है, example 8, evaluate two sine square 63 plus one plus two sine square 27 divided by three cos square 17 minus two plus three cos square 73। ठीक है, यहाँ भी देखो साइन स्क्वायर, साइन का दो टर्म दिख रहा है, डिनोमिनेटर में कॉस का दो टर्म दिख रहा है, और फॉर्मूला क्या होता है sine square theta plus cos square theta is equal to one, और टू भी दोनों के आगे लगा हुआ है, तो एक काम करो इसको रीअरेंज कर लो, two sine square 63 plus two sine square 27 और इस प्लस वन को साइड करके लिख लो, divided by three cos square 17 plus three cos square 73, ठीक है, और इस माइनस टू को कर दो साइड। अब यहाँ भी फिर वही sine square theta plus cos square theta दिख रहा है, दोनों में से किसी एक को चेंज कर लो, तो two sine square 63 plus two, ठीक है, साइन स्क्वायर 27 के बदले लिखेंगे 90 माइनस क्या 63 प्लस वन।
Divided by three cos square seventeen plus three cos square seventy three के बदले लिख लो क्या, ninety minus seventeen minus two, ठीक है, यहाँ तक। अब देखो तो ये two sine ninety minus theta, ये क्या हो जाएगा, कॉस थीटा, मतलब कॉस सिक्सटी थ्री में कन्वर्ट हो जाएगा ये। तो ये हो गया two sine square sixty three plus two cos sine ninety minus theta cos theta, cos sixty three और स्क्वायर आ जाएगा प्लस वन, और यहाँ by three cos square seventeen plus three cos ninety minus theta sine theta, sine seventeen हो गया और स्क्वायर आ जाएगा माइनस टू। अब यहाँ पे टू कॉमन आ रहा है न्यूमरेटर में, देखो टू कॉमन, चलो हम टू कॉमन निकाल लेते हैं दोनों में, टू कॉमन आ गया तो ये क्या हो गया, इस तरीके से लिख लो इसको। और यहाँ दोनों टर्म में थ्री है, दोनों में से थ्री कॉमन आ जाएगा, थ्री बाहर लिख लो। तो ये क्या हो गया, sine square theta plus cos square theta, इसका वैल्यू हो जाएगा वन, तो two into one plus one. और डिनोमिनेटर में भी देखो cos square theta plus sine square theta, इस पूरे का भी वैल्यू क्या हो गया वन, तो three into one minus two, तो two into one two, two plus one three बन गया, और डिनोमिनेटर में three into one three, three minus two हो गया वन, तो three by one is equal to three, ठीक है। तो यही हमें क्या करना था, इवेल्युएट, इवेल्युएट मतलब इसका वैल्यू फाइंड करना था, इसका वैल्यू आ गया थ्री, ठीक है। यहाँ तक आ रहा है समझ में। अब देखो एग्जाम्पल नाइन में यार कुछ भी नया नहीं है, कुछ भी बचा नहीं है बताने के लिए, ठीक है। तो अगर समझ में आ गया तो यार आप लोग इसको खुद से ट्राई कर सकते हो, ठीक है, फिर आंसर मैच करवा लेना। देखो यहाँ पे भी दिख रहा है हमें cos square theta plus cos square theta, किसी एक को चेंज कर लो, cos square twenty plus cos square, first step में तो सेवेंटी के बदले लिख लो नाइन्टी माइनस ट्वेंटी, ठीक है। और डिनोमिनेटर में हो गया सेक स्क्वायर थीटा, ये भी आइडेंटिटी होता है, sec square theta minus tan square theta is equal to one. तो आपको यार फॉर्मूला याद होना चाहिए पहले बनाने से पहले, ठीक है। तो सेक स्क्वायर थीटा जैसे ही दिखा हमें कॉट स्क्वायर, तो पता है कॉट को हम लोग टेन में चेंज कर सकते हैं, और अगर इसको टेन में चेंज कर देंगे तो sec square theta minus tan square theta वाला फॉर्मूला फिट हो जाएगा। तो चेंज कर लो, सेक स्क्वायर फिफ्टी माइनस कॉट के बदले हमने लिख लिया, पहले स्टेप में तो कॉट रहेगा, कॉट स्क्वायर फोर्टी को रिप्लेस करके लिखो नाइन्टी माइनस फिफ्टी, ठीक है। जब आप फोर्टी के बदले नाइन्टी माइनस फिफ्टी लिख रहे हो उस वक्त कॉट को चेंज करके उस वक्त टेन मत लिख देना, जब पहले नाइन्टी माइनस थीटा कर लेना, अगले स्टेप में हम लोग इसको चेंज करते हैं, प्लस टू। अब देखो यहाँ भी कॉसेक स्क्वायर थीटा है और कॉट और टेन लिखा हुआ है, तो अगर आपको फॉर्मूला याद होगा तो तुरंत दिमाग में आ जाएगा कि cosec square theta minus cot square theta होता है वन। तो यहाँ पे कॉसेक स्क्वायर थीटा दिख रहा है माइनस कॉट स्क्वायर, तो एक कॉट भी दिख रहा है। अगर इस टेन को भी अगर हम कॉट में चेंज कर दें तो दोनों कॉट मिलके क्या हो जाएगा, कॉट स्क्वायर, और cosec square minus cot square क्या हो जाएगा, वन। तो अगर फॉर्मूला याद रहेगा, फॉर्मूला आपको पता है तो देखते ही दिमाग में आ जाएगा बात। तो plus two cosec square fifty eight minus two cot fifty eight तो ठीक है, टेन थर्टी टू के बदले अगर हम लोग इसको लिख लेंगे टेन थर्टी टू के बदले फर्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, सिर्फ थर्टी टू को हम लोग चेंज करके लिखेंगे नाइन्टी माइनस फिफ्टी एट, ठीक है। और देखो अब ये पूरा पार्ट को हम लोग सॉल्व नहीं करेंगे, इसको स्किप कर देंगे, आप लोग खुद से कर लेना। टेन थर्टीन, टेन थर्टीन का पेयर बन जाएगा टेन सेवेंटी सेवन के साथ, ये हम लोग एग्जाम्पल फाइव में कर चुके हैं, ठीक है। और टेन थर्टी सेवन का पेयर बन जाएगा टेन फिफ्टी थ्री के साथ, और टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू वन होता है तो वन लिख दो, ठीक है। अब ये देखो cos square twenty plus cos ninety minus theta, ये हो गया साइन थीटा, तो साइन स्क्वायर ट्वेंटी बन गया डिवाइडेड बाई में sec square fifty minus cot ninety minus theta होता है टेन थीटा, तो ये बन गया टेन स्क्वायर फिफ्टी, ठीक है, plus two cosec square fifty eight minus two cot fifty eight into tan ninety minus theta cot theta, तो ये भी बन गया कॉट फिफ्टी एट, ठीक है, और माइनस फोर टेन थर्टीन, ये टेन सेवेंटी सेवन जो लिखा हुआ है ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा कॉट सेवनटीन में, करके दिखा देना कैसे होगा। Similarly tan thirty seven tan fifty three convert हो जाएगा कॉट थर्टी सेवन में कन्वर्ट हो जाएगा, करके दिखा देना, और इंटू वन। तो देखो cos square theta plus sine square theta, इस पूरे का वैल्यू हो गया one divided by sec square theta minus, चाहे चलो इसको ऊपर लिख लेते हैं, cos square theta plus sine square theta one divided by sec square theta minus tan square theta, ये भी हो गया वन प्लस यहाँ पे टू कॉमन आ जाएगा, तो टू कॉमन आ गया तो बच गया cosec square fifty eight minus two तो बाहर चला गया, cot fifty eight into cot fifty eight ये हो गया कॉट स्क्वायर फिफ्टी एट, ठीक है ना, और माइनस फोर यहीं पे लिख लेते हैं minus four tan theta into cot theta into one, tan theta into cot theta one और इंटू वन, तो ये हो गया one by one one plus two cosec square theta minus cot square theta, ये भी हो गया one into one minus four into one into one into one, तो ये हो गया फोर। तो क्या आ गया फाइनली, देखो क्या आ गया, टू प्लस वन प्लस, कहाँ पहुंच गए हम देखो, one plus two into one two minus four, यानी three minus four is equal to minus one, ठीक है।
तो एक काम करते हैं, इस वीडियो में इतना ही। जो इसके बाद के जो एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल 10 से लेकर 16 तक छोटे छोटे एग्जाम्पल है और वो थोड़ा सा अलग कंसेप्ट है, तो उसको नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करते हैं। इस वीडियो में इतना ही। आप लोग से रिक्वेस्ट है यार, प्लीज कमेंट करके जरूर बताना कि आप लोग को ये सब समझ में आ रहा है कि नहीं, टफ लग रहा है या आसान लग रहा है, कैसा लग रहा है, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।